हेलो बच्चों, today we will learn class eight math chapter five exercise 5.3 question number first. बच्चों इस वीडियो में हम लोग क्या करेंगे, एक्सरसाइज 5.3 के क्वेश्चन नंबर फर्स्ट के क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे और समझेंगे। देखिए बच्चे, है तो ये question fill in the blanks, लेकिन इसको क्या करेंगे, बिना अगर हम लोग कॉन्सेप्ट के समझे ना तो हम लोग को समझ में नहीं आने वाला है। तो बच्चे कॉन्सेप्ट बहुत जरूरी है। तो चलिए हम लोग क्या करते हैं, पहले एक्सरसाइज 5.3 का कॉन्सेप्ट को पढ़ते हैं और फिर समझते हैं कि यहाँ पर क्या बोला क्या जा रहा है। तो देखिए बच्चे, एक्सरसाइज 5.3 का पहला कॉन्सेप्ट है क्या, पहला कॉन्सेप्ट बच्चे, तो सबसे पहले एक सर्कल हम लोग बनाते हैं, तब समझ में आ जाएगा, ठीक है ना। पहले एक सर्कल बनाते हैं और फिर हम लोग क्या करते हैं, एक और सर्कल बनाते हैं, ठीक है। देखिए ये क्या है बच्चे, ये, ये है सर्कल का सेंटर। मैं आप लोग को बता दूं पहले, ये है सर्कल का सेंटर ओ, ये भी क्या है बच्चे, सर्कल का सेंटर ओ ही है। इसको मैंने ज्वाइन कर दिया स्केल की हेल्प से। बच्चे स्केल की हेल्प से आप ज्वाइन करिएगा ना, और इसको मैंने क्या कर दिया, ज्वाइन कर दोगे स्केल की हेल्प से, ज्वाइन कर दिया। देखिए समझाना क्या चाह रहा हूँ, समझाना ही चाह रहा हूँ ना बच्चे कि बच्चे देखिए इसको बोलते हैं diameter. A B, A B क्या है बच्चे, एक diameter है। ए बी क्या है बच्चे, एक, ये भी एक diameter है, diameter है। और यहाँ पर भी, यहाँ पर भी नाम दे दो ए बी, ए बी क्या है बच्चे, एक diameter है। और बच्चे याद रखिए, अब आप इस diameter से, इस diameter से आप कोई भी एंगल बना लो सर्कल पर, कोई भी एंगल बना लो सर्कल, सर्कल पर, या तो ये एंगल बना लो, या तो ऐसे करके यहाँ पर एंगल बना लो, या फिर ऐसे करके आप यहाँ पर एंगल बना लो। तो आप बोलोगे ना कि ना सिंस एंगल नाम दे दो ए बी, यहाँ सी, यहाँ डी, यहाँ ई, तो बोलोगे कि angle A E B equal होगा angle A D B equal होगा एंगल ए सी बी के, और सभी क्या होंगे बच्चे, 90 90 90 डिग्री के होंगे। क्यों सर ऐसा, ऐसा क्यों सर बताइए, तो बता रहा हूँ बच्चे, देखिए ना, तो बच्चे याद रखिए, याद रखिए सेमी सर्कल पर देखिए ऐसा करके अगर आप बने बनाओगे तो समझ में आएगा कि ना। ये देखिए आप लोग को, मैं आप लोग को समझा दूँ थोड़ा सा अच्छे से। देखिए यहाँ पर एक सेमी सर्कल है, इसको मैंने सपोज करो कि ऐसा करके एक एंगल बना लिया और यहाँ पर क्या कर लिया, इसको ऐसे करके ज्वाइन कर दिया मैंने ये। चलिए इस एंगल को मेजर करते हैं हम लोग, हम लोग क्या करते हैं, इस एंगल मेजर करते हैं, तो हम लोग ऐसे लेंगे, यहाँ पर ऐसे करके रखेंगे। ये देखिए बच्चे, देखिए ये कितना एंगल जा रहा है, यहाँ से ये जा रहा है 90 डिग्री, कितना जा रहा है, ये जा रहा है 90 डिग्री। तो आप बोल सकते हो कि यहाँ पर एंगल कितना बनता है बच्चे, 90 डिग्री बनता है। यहाँ ए बी, इसको नाम दे दो सी, तो बच्चे ये क्या है बच्चे, 90 डिग्री है। तो याद रखिए सेमी सर्कल पर, सेमी सर्कल पर हमेशा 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 एंगल क्या बनता है बच्चे, 90 डिग्री बनता है। तो आप बोल सकते हो ऐसा करके कि इन अ सेमी सर्कल, यहाँ पर बोल रहा हूँ कि इन अ सेमी सर्कल, बच्चे इसको बोलते हैं सेमी सर्कल, क्या बोलते हैं इसको, बोलते हैं सेमी सर्कल ना। In a semi circle the angles are right angles, या फिर आप इसको दूसरे वर्ड में बोल सकते हो ऐसा करके कि angle in a semi circle, semi circle is a right angle. कि सेमी सर्कल पे एंगल कितना होता है बच्चे, ये होता है 990 डिग्री होता है। तो ये हो गया बच्चे पहला कॉन्सेप्ट। क्या हो गया ये पहला कॉन्सेप्ट। सेकंड कॉन्सेप्ट क्या है बच्चे, सेकंड कॉन्सेप्ट फिर से हम क्या करते हैं, एक सर्कल ड्रॉ करते हैं। पहले तो हम क्या करते हैं, सर्कल ड्रॉ करते हैं। तो यहाँ पर एक सर्कल ड्रॉ, तो यहाँ पर क्या कर लिए बच्चे, ये सर्कल ड्रॉ कर लिए। तो अब आप बोलोगे ना कि अब आप बोलोगे कि सपोज करो ना कि यहाँ पर क्या क्या बच्चे एक सेंटर है, सेंटर देते हैं नाम ओ दे देते हैं नाम ओ। अब देखिए बच्चे हम लोग क्या करते हैं, हम लोग ना चलिए ना इसी के हिसाब से बताता हूँ आपको। सपोज करिए यहाँ पर ना क्या कर लिए, एक हम लोग ले लिए chord बना दिए, क्या बना दिए, एक chord बना दिए। ठीक है बच्चे, कॉन्सेप्ट बहुत बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है। एक chord बना दिए, इसका नाम दे दिए ए बी, क्या नाम दे दिए ए बी। अब इसी chord पे, इसी chord पे क्या करते हैं, एक एंगल बनाते हैं। क्या बनाते हैं, एक एंगल बनाते हैं। तो यहाँ पर लिया मैंने, यहाँ पर ऐसे करके एक एंगल यहाँ और एक ही एंगल ऐसे करके बना दिया। ठीक है, चलो इसको मेजर करते हैं कि एंगल कितना है। तो इसका नाम दे दो ए बी, तो इसका नाम देते हैं सी नाम दे देते हैं। ठीक है, तो मेजर करते हैं तो आप बोलोगे सर जिसको मेजर करना होता है ना उसको यहाँ पर रखते हैं और इस लाइन के ऊपर सर ऐसे करके रखते हैं। तो देखिए ये मैंने ऐसे करके बनाया और मेजर करना तो सर कितना है सर, ये फिफ्टी डिग्री है। कितना है सर ये, ये है फिफ्टी डिग्री। तो ये है सर फिफ्टी डिग्री। कितना है सर ये, ये है फिफ्टी डिग्री। ठीक है, याद रखिएगा फिफ्टी डिग्री है ये। ऐसे, ऐसे करके यहाँ पर लिख दूँ ना, ऐसे करके फिफ्टी डिग्री। अब तो मैं बोलूँगा ना कि चलो यहाँ पर जो इस साइड, इस साइड कहीं पर भी, कहीं पर भी, या तो यहाँ पर या तो ऐसे करके कहीं पर भी एक और एंगल बना लो इसी आर्क, इसी chord की हेल्प से। तो मैंने क्या कर दिया, एक ऐसे करके और एक ऐसे करके क्या कर लिया है, एक एंगल ऐसा बना लिया। चलो इस एंगल को मेजर करो, तो यहाँ पर ए बी सी, तो डी इसका नाम दे दो, क्या नाम दे दो, इसका नाम डी दे दो। तो मेजर करेंगे कैसे, तो बोलोगे सर कैसे भी रख सकते हैं, ऐसे करके रख दिए। यहाँ पर पहले तो ये डी पॉइंट पे रखेंगे, पहले तो किस पे रखेंगे, डी पॉइंट पे रखेंगे और इसको ऐसे ए पे रखेंगे। हम्म, तो देखिए ये कितना एंगल जा रहा है बच्चे, तो ये जा रहा है, यहाँ से देखिएगा, ये देखिए ना, ये देखिए ये बी पे ऐसे करके जा रहा है, जा रहा है, जा रहा है, वन थर्टी डिग्री दिख रहा है, वन थर्टी डिग्री। तो बोलो सर यहाँ तो पचास है, फिफ्टी है, नहीं सर बच्चे फिफ्टी नहीं है, ये, ये वन थर्टी है। तो मैं क्या किया हूँ, मैं एक वीडियो बनाया हूँ कि एंगल कैसे फॉर्म करते हैं, आप लोग उस वीडियो को देख सकते हैं। तो यहाँ पर क्या है बच्चे, वन थर्टी डिग्री है, कितना है ये वन थर्टी डिग्री है। तो आप बोलोगे कि सर ये कितना है, वन थर्टी डिग्री निकल करके आ गया, ये कितना आ गया वन थर्टी डिग्री। तो पता क्या चल रहा है, पता ये चल रहा है ना कि नहीं ये दोनों एंगल का सम कितना है बच्चे, वन एटी डिग्री है। कितना है, वन एटी डिग्री है। तो बच्चे कॉन्सेप्ट यही है, कॉन्सेप्ट यही है। कॉन्सेप्ट क्या है, कॉन्सेप्ट है बोलोगे कि the sum of the angles subtended from a segment of the circle on both side of the chord is 180 degree, या फिर आप बोल सकते हो सप्लीमेंट्री, सप्लीमेंट्री। तो बोलोगे सर बिल्कुल समझ में नहीं आया, आप क्या बोल रहे, समझा दे रहा हूँ। देखिए बोलो, बोला जा रहा है the sum of the angle, angle को सम करना है, सबटेंडेड फ्रॉम अ सेगमेंट, जो भी सेगमेंट में बना हुआ है, of the on both side of the chord, chord के दोनों साइड, एक साइड बना हुआ है 50 डिग्री, एक साइड बना हुआ है 130 डिग्री, दोनों एंगल को सम करोगे इज 1 डिग्री। कितना होता है बच्चे वो, वो होता है 1 डिग्री, ये है बोलने का मतलब। या फिर आप इसको दूसरे लैंग्वेज में बोल सकते हो, ये लैंग्वेज बहुत सिंपल सा है, तो आप बोलोगे कि the sum of the angles subtended on both side of a chord is 180 degree. तो बच्चे आप बोल सकते हो ना कि the sum of angle का सम करने पर जो भी बना हुआ है chord के दोनों तरफ वो कितना होता है बच्चे, 180 डिग्री होता है। तो यही क्या है बच्चे, कॉन्सेप्ट है एक्सरसाइज 5.3 का। बच्चे याद रखो कॉन्सेप्ट को पढ़ना बहुत जरूरी है, बहुत जरूरी मतलब बहुत जरूरी है, अगर नहीं पढ़ोगे ना तो नहीं बनने वाला है। तो चलिए मैं आप लोगों को क्या करता हूँ, बुक पे लेकर चलता हूँ और बुक के कॉन्सेप्ट को समझाता हूँ। तो देखिए बच्चे एक्टिविटी 6 में क्या था, एक्टिविटी 6 में यही था ना जो आप लोग को मैं यहाँ पर बताया हूँ, एक्सरसाइज 5.3 का यहाँ पर जो फर्स्ट बताया हूँ ना वही एक्टिविटी 6 में। तो बच्चे देखिए इसमें बोला जा रहा है ना कि draw a diameter A O B for the circle with centre O. तो बोला जा रहा है कि ओ को सेंटर एज्यूम करके ए बी बनाइए diameter. तो ये कहीं से diameter लग रहा है, ये बच्चे सेंटर ही नहीं लग रहा है, इसलिए मैं आपको आप लोग को यहाँ पर नहीं बताया, आप लोग यहाँ पर मैं नहीं बताया क्योंकि ये गलत था ना, इसीलिए। तो मैं आप लोग को क्या किया था, देखिए यहाँ पर बताया था कि ना ओ को सेंटर एज्यूम करके ए बी बनाइए एक diameter और एंगल फॉर्म करिए, तो क्या होगा बच्चे, सारा होगा 90 डिग्री के इक्वल। तो यहाँ पर बच्चे ए सी बी भी 90 डिग्री होगा, मेजर करिएगा इससे आप लोग को मैं मेजर करके दिखाया था, ये भी होगा 90, ये भी होगा 90। तो आप बोलोगे ना कि ना in a semi circle, semi circle में all the angles are right angle. ये है बच्चे एक्टिविटी 6 का कॉन्सेप्ट। अब नेक्स्ट देखिए बच्चे एक्टिविटी 7 में क्या बोला जा रहा है। एक्टिविटी 7 में ना आप लोग को ये वाला कॉन्सेप्ट बताया गया है, ये जो मैं आप लोग को यहाँ पर बताया गया हूँ कि chord के जो दोनों साइड होते हैं ना एंगल, उन दोनों एंगल का सम क्या होता है बच्चे, 180 डिग्री होता है। तो आप लोग को यहाँ पर बोला गया है कि ये फिगर है, तो फिगर में ना आप लोग को क्या ना पहला बता देता हूँ, पहला बता दे रहा हूँ मैं। देखिए आप लोग वाई को मेजर करिए, तो वाई को मेजर करोगे ना तो आप बोलोगे ना कि सर ये वाई जो है ना, वाई के लिए हम लोग इस पॉइंट पर रखेंगे पहले इसको और फिर इसको मेजर करेंगे। देखिए तो ये क्या है बच्चे, ये जा रहा है 60 डिग्री, कितना जा रहा है 60 डिग्री है, यहाँ पर 60 है। अब इस एक्स को मेजर करिए, तो एक्स को मेजर करोगे तो बोलोगे सर एक्स के लिए यहाँ पर पॉइंट रख लिए, और फिर बोलोगे कि सर ये देखिए सर ये यहाँ से ऐसे करके सर ये 120 पे जा रहा है, तो वाई है 60 और एक्स है 120। तो यहाँ पर फिगर में आप बोलोगे, फिगर में बोलोगे कि वाई है 60 और एक्स है 120 और दोनों को सम करने पे कितना आ गया बच्चे, 180 डिग्री आ गया। तो यहाँ पर आप बोल सकते हो the sum of the angles subtended from a segment of the circle on both side of a chord is 180 degree. तो ये बच्चे आप लोगों को कॉन्सेप्ट में यहाँ पर बता चुका हूँ, ये देखिए यहाँ पर कॉन्सेप्ट ये बता दिया हूँ, ठीक है। I think आप लोगों को समझा पाया हूँ मैं। अब देखिए नेक्स्ट हम लोग क्या करते हैं, एक्सरसाइज 5.3 के क्वेश्चन को पढ़ते हैं और समझते हैं। तो देखिए बच्चे क्वेश्चन है fill in the blanks, blanks को फिल करना है। तो बोला जा रहा है the angle formed by the minor और smaller part of the circle On any point of a. तो देखिए बच्चे, आप लोग को मैंने यहाँ पर ही बताया था, यहाँ पर ही बताया था कि ना सपोज करो ना कि देखिए ना एक्सरसाइज 5.1 बताया था आप लोग को कि ना ये ना माइनर arc है, क्या है ये माइनर arc है, और माइनर arc हमेशा क्या करेगा बच्चे, माइनर एंगल फॉर्म करेगा। तो याद रखना है हमेशा कि माइनर arc या स्मॉलर पार्ट हमेशा क्या करता है बच्चे, स्मॉलर एंगल फॉर्म करता है। सर स्मॉलर एंगल मतलब क्या होता है, स्मॉलर एंगल मतलब होता है बच्चे एक्यूट एंगल, एक्यूट एंगल मतलब होता है बच्चे less than 90 degree, less than 90 degree. Sir समझ में बिल्कुल नहीं आया, समझा दे रहा हूँ बच्चे, समझ में नहीं आया तो देखिए अब मैं बोलूँगा ना बच्चे, अच्छा जरा ये बताओ बच्चे, ये बताओ कि ये जो ये ए बी है, ये जो ए बी है ये मेजर arc है या माइनर arc है? तो बोलोगे सर ये तो सर माइनर arc है, सर ये छोटा arc है। तो बच्चे देखो ये यहाँ पर जो ये जो ए बी arc जो ये एंगल फॉर्म किया है यहाँ पर वो कितना है? तो बोलोगे सर ये तो 50 डिग्री है। तो बच्चे 90 से छोटा है या नहीं है? तो बोलोगे हाँ सर 90 से स्मॉलर है, 90 से स्मॉलर को हम बोलते हैं एक्यूट एंगल। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा बच्चे, यहाँ पर हो जाएगा एक्यूट एंगल, ठीक है, आई थिंक समझा पाया। Next, the angle formed by the major या greater part of a circle on any point of of is a, तो ये हो जाएगा बच्चे ऑब्ट्यूस एंगल। क्या हो जाएगा, ऑब्ट्यूस एंगल। सर इसको भी समझाइए, समझा दे रहा हूँ बच्चे, देखिए कैसे, देखिए यहाँ पर, देखिए यहाँ पर बोलोगे सर ये ए बी तो सर ये तो माइनर arc है, ठीक है बच्चे मैं समझ गया। तो सर ये वाला ए बी देखिए ना, ये वाला ए बी सर, ये वाला A B sir major arc है। हाँ बच्चे ये मेजर arc है, तो मेजर arc यहाँ पर एंगल कितना फॉर्म कर रहा है? तो बोलो सर 130 है, और 130 कितना है बच्चे, तो 130 जो होता है ना बच्चे वो 90 से ग्रेटर वैल्यू होता है, और 90 से ग्रेटर वैल्यू वैल्यू को हम लोग क्या बोलते हैं बच्चे, तो उसको हम लोग बोलते हैं बच्चे ऑब्ट्यूस एंगल। क्या बोलते हैं, ऑब्ट्यूस एंगल। तो यहाँ पर क्या लिख दिया मैं, ऑब्ट्यूस एंगल लिख दिया। अब, अब आगे है कि in a circle the sum of corresponding angle, corresponding angle formed by the smaller segment and the greater segment. तो स्मॉलर सेगमेंट, स्मॉलर सेगमेंट देखिए ये है बच्चे स्मॉलर सेगमेंट, स्मॉलर सेगमेंट जो था वो एंगल 50 फॉर्म किया, और जो बड़ा वाला सेगमेंट है, जो बड़ा वाला सेगमेंट है, जो बड़ा वाला सेगमेंट है वो कितना फॉर्म किया, 130। तो स्मॉलर सेगमेंट और ग्रेटर सेगमेंट दोनों मिलकर के कितना फॉर्म करते हैं एंगल, 180 डिग्री फॉर्म करते हैं। बच्चे आप लोगों को सेगमेंट में पढ़ा चुका हूँ एक्सरसाइज 5.1 के कॉन्सेप्ट में, अगर नहीं आता है ना तो क्या करिए एक्सरसाइज 5.1 को जाइए और देखिए। तो बच्चे यहाँ पर क्या होता है, यहाँ पर हमारा एक्सरसाइज 5.3 का ये वीडियो ओवर होता है। आगे वीडियो में ना क्या होगा, आप लोग को एक्सरसाइज 5.3 का नोट्स प्रोवाइड होगा जिसको आप लोग सेव करके रख सकते हैं अपने फर्दर स्टडीज़ के लिए। और बच्चों आप हमसे कनेक्ट रहने के लिए हमारे Telegram Channel को भी ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आई होप आपको वीडियो यूजफुल लगा होगा और आपको आज कुछ नया सीखने को जरूर मिला होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया है ना तो please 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 video को लाइक करिए, कमेंट करिए और इसे दोस्तों के साथ share करिए और चैनल को subscribe करना मत भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.